गाइस ये कहानी है दो दुनिया के बीच की, जहाँ एक तरफ तो हमारी दुनिया है जहाँ पे इंसान रहते हैं, वहीं पे दूसरी तरफ दूसरी दुनिया जहाँ पे सारे भूत रहते हैं। मरने के बाद में भी लोग एग्जिस्ट करते हैं, लेकिन उस दुनिया में हर किसी का आना जाना पॉसिबल नहीं है। तो चलिए फिर मिलते हैं आज हम सभी लोग एक ऐसी ब्राइड से जिसके शादी वाले दिन ही उसे मार दिया गया। गाइस ये एक डार्क मूवी है। मूवी के स्टार्टिंग में हमें एक फिश मर्चेंट फैमिली दिखाई जाती है, जहाँ पे एक लड़का विक्टर था और उसके पेरेंट्स उसे पसंद नहीं करते थे, साथ ही में रूड, एंग्री और हद से ज्यादा मतलबी थे। ये लोग मिलके विक्टर की शादी एक विक्टोरिया नाम की लड़की से कराना चाहते थे। इन लोगों को भी पैसे चाहिए थे और इन्हें पता चलता है कि विक्टोरिया एक बहुत अमीर खानदान से बिलोंग करती है। विक्टोरिया की फैमिली की भी सेम हालात थे, वो भी विक्टर की फैमिली के जैसे थे, काफी रूड और मतलबी, जो कि विक्टोरिया के बारे में बिना सोचे समझे किसी भी लड़के से उसकी शादी कराना चाहते थे। लेकिन ये फैमिली एक झूठी फैमिली थी, क्योंकि जितना ये अमीरी बाहर से दिखाती थी उतनी ही खोखली ये अंदर से थी। इनके पास ना कोई पैसा था ना कोई ज्वेलरी थी। ये बस विक्टर से अपनी बेटी की शादी करा के खुद अमीर बनना चाहते थे। विक्टर एक अच्छा लड़का था जो कि अपने माँ बाप की तरह बिल्कुल भी नहीं था। वो बहुत नर्वस होता है क्योंकि उसे इस लड़की के बारे में कुछ भी नहीं पता था। विक्टर और विक्टोरिया दोनों के ही माँ बाप की ये सोच थी कि इन दोनों लड़के लड़कियों के बीच में प्यार हो ना हो, पैसा जरूर होना चाहिए। दूसरी तरफ विक्टोरिया का भी यही हाल था कि उसे आज कोई लड़का देखने आ रहा है और वो लड़का कैसा होगा। सारी फैमिलीज एक साथ में रिहर्सल रूम में जाते हैं, लेकिन पीछे यहाँ विक्टर और विक्टोरिया दोनों ही एक साथ रह जाते हैं। इन दोनों के बीच में कुछ मिनट्स की ही बात होती है और इसी में ही इन दोनों को समझ में आ जाता है कि ये दोनों एक दूसरे के लिए परफेक्ट हैं। इसी समय विक्टोरिया की माँ आ जाती है जो कि डांटते हुए ही इन दोनों को रिहर्सल हॉल में ले जाती है। यहाँ पे कुछ रिचुअल्स ऐसे होते हैं जहाँ पे शादी से पहले ही इन्हें वाव्स याद कराने होते हैं। इसी कारण इन्हें वेडिंग से पहले एक रिहर्सल दिया जाता है जहाँ पे असल शादी के अंदर ये अपने वाव्स यानी कि वचन ना भूले। इस समय विक्टर इतना ज्यादा नर्वस था कि वो बार बार में सारी चीजें गलत बोलता जा रहा था। इसी के कारण फादर भी गुस्सा होने लग गए थे। गड़बड़ करने और गलती करने के कारण विक्टर इतना ज्यादा घबरा जाता है कि वो उस रिहर्सल हॉल को छोड़ के वहाँ से भाग जाता है। फादर ने विक्टर को वार्निंग दी कि अगर तुम ये लाइंस याद नहीं कर पाओगे तो ये शादी भी नहीं हो पाएगी। बेचारा विक्टर इन वाव्स यानी कि वचनों को याद करता करता जंगल में कब पहुंच गया ये बात उसे पता ही नहीं चली। उसे लाइंस याद हो गई और वो बहुत परफेक्टली उन्हें रिपीट भी करता है। अब जब विक्टर को सारी चीजें याद हो जाती है तो वो आखिरी प्रैक्टिस के लिए अपनी रिंग को सामने वाले पेड़ की एक ब्रांच में पहना देता है और उसी टाइम पे वो ब्रांच एक हाथ में बदल जाती है जो कि विक्टर के हाथ को कस के पकड़ लेती है। विक्टर बुरी तरीके से डर जाता है और वहाँ से भागने की कोशिश करता है। उस हाथ को छुड़ाने के चक्कर में वो हाथ आधा टूट के विक्टर के हाथ में आ जाता है। वहाँ के फॉग से एक लड़की निकलती है जो कि थोड़ी थोड़ी ब्राइड की जैसे दिख रही थी और बाहर आने के बाद वो I do बोलती है, यानी कि उसे भी सब कुछ मंजूर है। असल के अंदर ये लड़की एक मरी हुई लड़की थी जो कि एक भूत में बदल गई थी। ये लड़की विक्टर के पास में भी जाती है बात करने के लिए, लेकिन विक्टर बहुत बुरी तरीके से डर के वहाँ से भागने लगता है।
विक्टर भागता हुआ एक ब्रिज पे पहुंच जाता है, लेकिन तभी ये लड़की उसके सामने आ जाती है। ये लड़की सीधा आके विक्टर को पकड़ के उसे किस कर लेती है और इसी किस के साथ में ये शादी पूरी हो जाती है। इतना डरने के बाद विक्टर वहाँ बेहोश होके गिर जाता है। जब उसकी आंख खुलती है तो वो खुद को दूसरी दुनिया में पाता है, जहाँ हर तरफ स्केलेटन, भूत, चुड़ैल सब थे। ये दुनिया मरे हुए लोगों की दुनिया थी। विक्टर इन लोगों से ही पूछता है कि आखिर ये सब लोग कौन है, वो यहाँ पे क्यों आया और कैसे आया। ये सारे स्केलेटन मिलके गाना गाना शुरू करते हैं और एक कहानी की तरह विक्टर को बताना शुरू करते हैं कि काफी सालों पहले एक लड़की थी जिसने एक लड़के से बहुत प्यार किया, लेकिन इनकी फैमिली शादी के लिए तैयार नहीं हुई, इसीलिए इन दोनों ने भागने के बारे में सोचा। लड़की ने सोचा कि वो शादी करके रहेगी, इसीलिए घर से सारा पैसा और ज्वेलरी लेके वो वेडिंग गाउन पहन के एक पेड़ के नीचे आ जाती है। ये लड़की लड़के का इंतजार करती है, लेकिन वो लड़का आके इस लड़की को मार देता है और साथ में जितना भी पैसा और ज्वेलरी होता है वो सब लेके भाग जाता है। ये लड़की तब से वहीं पे भटक रही थी। जैसे ही विक्टर ने आके इस लड़की से शादी करी तभी ये लड़की जिंदा हो गई, क्योंकि यही इस लड़की की आखिरी ख्वाहिश थी। इस लड़की का नाम एमिली था। दूसरी तरफ ऊपर की दुनिया में एक बात फैल गई थी कि विक्टर को शादी नहीं करनी थी, उसे किसी और लड़की के साथ ब्रिज पे देखा गया था, इसी कारण वो ये शादी छोड़ के भाग गया। ये बात असल के अंदर विक्टोरिया की एक फैमिली का रिलेटिव जिसका नाम लॉर्ड बार्कस था, बार्कस शादी की सेरेमनी को अटेंड करने के लिए आया था और उसी ने ही विक्टर को दूसरी लड़की के साथ ब्रिज पे देखा था। इन सारी चीजों के बाद में विक्टोरिया की फैमिली बहुत गुस्सा हो जाती है, लेकिन विक्टर की फैमिली एम्बेरस थी और कुछ दिन मांगते हैं अपने बेटे को ढूंढने का। विक्टोरिया की फैमिली को पता था कि विक्टर बहुत अमीर है, इसी कारण वो कुछ दिन दे देते हैं विक्टर को ढूंढने के लिए और विक्टर के परिवार वाले विक्टर को ढूंढने के लिए चले जाते हैं। विक्टर अब हर जगह बार बार में ऊपर की दुनिया में जाने का रास्ता ढूंढता है। वो हर एक जगह पे जाता है लेकिन बार बार में घूम के वहीं पहुंच जाता है। एमिली विक्टर को ढूंढ चुकी थी और उसे अपने पास बिठा के एक गिफ्ट देती है। असल के अंदर विक्टर को जो गिफ्ट मिला था वो उसी का मरा हुआ डॉग था, जो कि उससे बहुत प्यार करता था। विक्टर को यहाँ पे थोड़ी बहुत खुशी होती है अपने पुराने डॉग से मिलके। इन दोनों के बीच में तब से थोड़ी बहुत बात होना शुरू होती है। इसी कारण विक्टर एमिली को कहता है कि तुम्हें शायद मेरे माँ बाप से मिलना चाहिए, उसके लिए हमें एक बार ऊपरी दुनिया में जाना पड़ेगा। एमिली ये बात मान जाती है। ऊपर जाना इतना भी आसान नहीं था, इसी कारण एमिली यहाँ के सबसे पुराने भूत के पास में जाती है और उनसे कोई सॉल्यूशन मांगती है। एल्डर वहाँ पे तंत्र मंत्र करना शुरू करता है और बड़ी सी बुक को खोल के कुछ इंग्रेडिएंट्स एक वाइन के अंदर डालता है। असल के अंदर ये कोई सॉल्यूशन नहीं था, बल्कि उसे खुद को पीना था। अब यहाँ पे एक फनी चीज होती है कि ये स्केलेटन एक कौवे के अंदर से अंडा निकाल देता है और कहता है कि तुम दोनों को जब भी जिंदा लोगों की दुनिया से इस दुनिया में आना हो तो तुम्हें हॉपस्कॉच बोलना होगा और तुम वापस से इसी दुनिया में पहुंच जाओगे। ये बोलते ही वो अंडा तोड़ दिया जाता है और इसी फॉग के साथ ये दोनों असल दुनिया में पहुंच जाते हैं, यानी कि जिंदा लोगों की दुनिया में। विक्टर और एमिली उसी जगह पे पहुंचते हैं जहाँ पे इन दोनों की शादी हुई थी। विक्टर एमिली को समझाता है कि मुझे अपने परिवार को पहले समझाना पड़ेगा, इसीलिए तुम यहाँ पे बैठ के मेरा वेट करो। एमिली ये बात मान जाती है और विक्टर यहाँ से सीधा विक्टोरिया के घर पे पहुंचता है। विक्टोरिया के घर बंद दरवाजे के पीछे विक्टर खड़ा था, जहाँ पे उसे सुनाई देता है कि कैसे विक्टोरिया के पेरेंट्स बात कर रहे थे कि उनका सारा मामला खराब हो गया। वो विक्टर से अपनी बेटी की शादी करा के अमीर बनना चाहते थे, लेकिन विक्टर के भागने से सब कुछ खत्म हो गया और अब अगर इन्हें विक्टर मिल जो गया तो ये उसका गला जरूर दबाएंगे। विक्टर इस समय सोचता है कि उसे विक्टोरिया से डायरेक्ट जाके बात करनी चाहिए। ऊपर के रास्ते से विक्टर विक्टोरिया के पास पहुंच जाता है और उसे कुछ चीजें बताना शुरू ही कर रहा था और तब तक वहाँ पे एमिली आ जाती है, जो कि किसी भी बात को नहीं समझते हुए विक्टर के ऊपर बहुत गुस्सा करती है और उसे वहाँ से भूतों की दुनिया में यानी कि वापस नीचे ले जाती है। नीचे वाली दुनिया में आके एमिली को विक्टर के ऊपर बहुत गुस्सा आता है कि आखिर उसे विक्टर ने क्यों धोखा दिया, वो आखिर झूठ बोल के एमिली को क्यों ऊपर लेकर गया, उसने बस इसलिए झूठ बोला क्योंकि उसे दूसरी लड़की से मिलना था। तब विक्टर यहाँ पे एमिली के ऊपर ही भड़क जाता है और कहता है कि दूसरी लड़की वो नहीं है बल्कि दूसरी लड़की तुम हो, मेरी शादी तो विक्टोरिया से होने वाली थी और गलती से मेरी शादी तुमसे हो गई। विक्टर एक जिंदा इंसान है जिसका हक एक जिंदा लड़की से शादी करने का है और एमिली ठहरी एक मरी हुई भूत। एमिली का ये सब सुन के दिल टूट जाता है और वो बहुत उदास होकर वहाँ से चली जाती है। विक्टर एक अच्छा इंसान होता है और उसे रियलाइज होता है उसने एमिली को ज्यादा ही कुछ बोल दिया, इसीलिए वो एमिली से बात करने के लिए, उसे सिंपैथी जताने के लिए उसके पास आ जाता है। दूसरी तरफ विक्टोरिया को पता चल गया था कि विक्टर जरूर किसी मुसीबत में है क्योंकि वो उसकी आंखों के सामने ही किसी भूत के साथ में गायब हो गया। विक्टोरिया के समझाने पे भी उसके पेरेंट्स कोई बात नहीं समझते। इस समय विक्टोरिया को लॉक कर दिया गया था, लेकिन वो अपने रूम की छत से भाग जाती है। विक्टोरिया भाग के सीधा फादर के पास पहुंचती है चर्च में, लेकिन फादर बहुत बुरा इंसान निकलता है क्योंकि वो विक्टोरिया को पकड़ के वापस से उसी के घर में छोड़ देता है। इस बार विक्टोरिया को अच्छी तरीके से बंद किया जाता है, यानी कि उसकी विंडो भी लॉक कर दी जाती है। विक्टोरिया की फैमिली इसलिए परेशान थी क्योंकि विक्टोरिया की शादी नहीं हुई। तभी यहाँ पे बार्कस आता है और कहता है कि अगर ऐसी ही कोई लड़की मुझे मिल जाए तो मैं उसे जरूर शादी कर लूंगा। विक्टोरिया की फैमिली को लगा था कि बार्कस भी बहुत अमीर है, इसी कारण वो विक्टोरिया की शादी बार्कस से कराने के बारे में सोचते हैं। विक्टर की फैमिली अभी तक भी विक्टर को ढूंढ रही थी। जिस समय ये लोग एक खतरनाक रास्ते से गुजर रहे थे उसी समय इन लोगों का एक्सीडेंट हो जाता है। जो इंसान बग्गी चला रहा था वो इंसान मरने के बाद में भूतों की दुनिया में पहुंच जाता है। भूत बनने के बाद उसकी मुलाकात विक्टर से होती है, जो कि बताता है कि विक्टोरिया की शादी जल्द ही बार्कस से होने वाली है। विक्टर का यहाँ पे दिल टूट जाता है और वो वहाँ से जाने लगता है। तब उसे वहाँ पे एमिली की बात सुनाई देती है। एल्डर असल में एमिली को यहाँ के रूल्स बताता है कि एक गलती हो गई है कि शादी के ये जो सारे वचन है वो जिंदगी भर तक चलते हैं, लेकिन मरने के बाद नहीं चलते। इसलिए असल के अंदर तुम दोनों की शादी अभी तक हुई ही नहीं है क्योंकि वो जिंदा है और तुम मरी हुई हो। इसे ठीक करने का एक रास्ता है जिससे कि तुम दोनों साथ भी रह सकते हो।
अगर जिंदा दुनिया के अंदर विक्टर जाकर वही सारे वचनों को वापस से रिपीट करे, उन्हीं सारे वाव्स को लेने के बाद वो जहर लेके मर जाए तो वो हमेशा हमेशा के लिए तुम्हारे पास रह सकता है। लेकिन ये बात सुनते ही एमिली को भी बुरा लगने लगा, क्योंकि वो विक्टर को पसंद करती थी और इसी कारण वो विक्टर को मारना नहीं चाहती थी। लेकिन विक्टर तब तक सामने आ चुका था, क्योंकि अब वो विक्टोरिया के साथ नहीं रह सकता। इसी कारण वो एमिली के साथ रहने के बारे में सोचता है। विक्टर एमिली को प्रॉमिस कर चुका था कि वो ऐसा ही करेगा। देखते ही देखते इस दूसरी दुनिया में वेडिंग की प्रिपरेशन स्टार्ट हो जाती है। यहाँ पे इन दोनों की ड्रेसेस तैयार की जाती है, भूतों वाला केक बनाया जाता है और सारे भूत भी ड्रेसअप कर लेते हैं। यहाँ इंसानों की दुनिया के अंदर बार्कस और विक्टोरिया की शादी होने वाली थी। जब यहाँ पे सारे मेहमान एक साथ बैठे थे, तभी एक साथ में नीचे की दुनिया से भूत ऊपर आ जाते हैं, जिसे हम विक्टर की बारात भी कह सकते हैं। यहाँ पे भूत आके काफी ज्यादा लोगों को परेशान करने लगते हैं, लेकिन कुछ ही देर में लोगों को समझ आने लगता है कि ये और कोई नहीं बल्कि इन्हीं के ही बिछड़े हुए फैमिली मेंबर है जो कि मर गए हैं। इसी कारण सारे जिंदा लोग अपने मरे हुए परिवार वाले लोगों के साथ में बहुत अच्छा टाइम स्पेंड करते हैं। इस इमोशनल माहौल के बाद में, यानी कि सब एक दूसरे से मिलने के बाद चर्च में पहुंच जाते हैं विक्टर और एमिली की शादी के लिए। बार्कस का एक बार फिर से प्लान खराब हो जाता है विक्टोरिया के साथ में शादी करने का। बार्कस का प्लान था कि वो विक्टोरिया से शादी करके उसके सारे पैसे जेवरात लेकर उसे मार देगा। इसी कारण बार्कस विक्टोरिया को भी कहता है कि हमें यहाँ से जाना चाहिए, यहाँ पे सारे भूत ऊपर आ गए हैं, इसलिए तुम्हारे पास में जो भी है तुम वो ले आओ। तब विक्टोरिया उसे बताती है कि ना तो उसके पास पैसा है ना ही उसके पास कुछ सामान है। अगर वो ऐसा सोच रहा है तो वो बहुत ही गलत सोच रहा है। बार्कस को इस बात पे बहुत गुस्सा आता है और वो विक्टोरिया को मारने वाला था। तभी विक्टोरिया वहाँ से भाग के चर्च की तरफ जाती है। चर्च के अंदर विक्टर और एमिली की शादी दूर से खड़ी होकर विक्टोरिया देख रही थी। विक्टर और एमिली दोनों ही अपने वाउस को बहुत अच्छी तरीके से बोलते हैं। विक्टर यहाँ पे पॉइजन वाइन पीने वाला था, लेकिन तभी एमिली उसे रोक देती है और तब एमिली कहती है कि ये बिल्कुल सही बात नहीं होगी, अगर उसकी खुद की शादी नहीं हुई तो वो किसी और लड़की की जिंदगी बर्बाद नहीं करेगी। एमिली यहाँ पे विक्टोरिया को बुलाती है और इसी के साथ में विक्टोरिया का हाथ एमिली विक्टर के हाथ में रखती है। ये शादी खत्म होने से पहले ही यहाँ पे बार्कस पहुँच जाता है। बार्कस को देखते ही एमिली पहचान जाती है कि ये तो वही आदमी है जिसने एमिली को धोखा दिया था और उसका सारा सामान लेके उसे मार के भाग गया था। यहाँ पे अब बार्कस और विक्टर की बुरी तरीके से फाइट होना स्टार्ट हो जाती है। विक्टर के पास बस एक नाइफ था और बार्कस के पास एक स्वॉर्ड थी। आखिर के अंदर विक्टर हारता हुआ नजर आता है, जहाँ पे बार्कस उसे मारने ही वाला था कि तभी सामने एमिली आ जाती है। अब एमिली तो एक भूत थी, अगर उसके आर पार से तलवार चली भी जाए तो उसे क्या फर्क पड़ता है। एमिली बार्कस को नहीं मारती और उसे यहाँ से जाने के लिए कहती है। बार्कस को समझ में आ गया था कि अब उसे यहाँ से जाना चाहिए क्योंकि वो डर भी गया था, लेकिन बार्कस का टशन अभी तक खत्म नहीं हुआ था। वो जाते हुए बड़े स्टाइल से एक रेड वाइन पी के जाता है और असल के अंदर ये रेड वाइन पॉइजन वाली रेड वाइन थी, जिसे पीते ही बार्कस मर जाता है और भूत बन जाता है। भूत बनने के बाद में सारे भूत मिलके बार्कस को बहुत बुरी तरीके से मारते हैं और उसे अपने साथ ही ले जाते हैं। जिसके बाद एमिली विक्टर को कहती है कि तुमने मुझसे शादी करने का वादा किया जिसे तुमने पूरा भी किया, और इसी कारण एमिली विक्टर को उसकी रिंग वापस करते हुए चांद के सामने खड़ी हो जाती है। चांद की रोशनी से अब एमिली आजाद थी।
एमिली की आखिरी इच्छा पूरी होने के साथ में ही अब एमिली की सोल बटरफ्लाईज बन के उड़ जाती है। और इसी के साथ गाइज ये शानदार मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है। तो आप सभी लोगों को ये मूवी कैसी लगी मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली मूवी।